साल 2023 में गदर दो की सुपर सक्सेस के बाद sunnydeol की border दो को लेकर पिछले कुछ समय से चर्चा हो रही है। जेपी दत्ता के निर्देशन में बनी border साल उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई, जिसने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया था। अब इसके सीक्वल को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। बताया जा रहा है कि border दो में sunnydeol के साथ ayushmankhurana भी नजर आएंगे और मेकर्स ने स्क्रिप्ट को लॉक कर दिया है। पिंकविला ने अपनी एक रिपोर्ट में सोर्स के आधार पर बताया कि प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर border दो को साल 2026 में 23 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर रिलीज का प्लान बना रहे हैं। इसके पीछे वजह है कि 26 जनवरी सोमवार 2026 को रिपब्लिक डे की छुट्टी होगी और इस तरह फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर एक लंबा वीकेंड मिलेगा। मेकर्स का मानना है कि फिल्म की रिलीज डेट इससे बेहतर नहीं हो सकती है। सोर्स ने ये भी खुलासा किया कि पिछले एक साल से border दो की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और टीम ने एक ऐसी स्क्रिप्ट तैयार की है जो लोगों की उम्मीदों पर खरी उतरेगी। sunnydeol और ayushmankhurana इस साल के आखिर तक फिल्म शुरू करने को लेकर बहुत एक्साइटेड हैं। सोर्स ने बताया कि border दो भारत की सबसे वॉर फिल्म होगी। sunnydeol और ayushmankhurana की फिल्म border दो को भूषण कुमार, जेपी दत्ता और निधि दत्ता मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। वहीं फिल्म के निर्देशन का जिम्मा अनुराग सिंह ने उठाया है। साल 2026 में border की रिलीज को 29 साल हो जाएंगे। बताते चले कि sunnydeol की border एक मल्टीस्टारर फिल्म थी जिसमें जैकी श्रॉफ, अक्षय खन्ना, सुदेश बेरी, पुनीत इस्सर और कुलभूषण खरबंदा और अन्य कई सितारों ने अहम भूमिकाएं निभाई थीं। जेपी दत्ता ने border की कहानी लिखी थी और निर्देशन भी खुद किया था। यह मूवी 1971 भारत पाक के युद्ध पर आधारित थी।